आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1 2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले त्यार, हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉपप शेर होना चाहिए, इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं, जानी कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जायेंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस इन्वेस्ट में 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 इन्वेस्ट मे हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट निफ्टी ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेर ने जीता थर्ड पॉइंट शेर में जीता ओवराल शेर जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो कही होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं Bank FD तोड़कर शेर खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1 2020 से 31st March 2020 का है ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर शेर मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर शेर मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर शेर मजबूत रहा Thank you